Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियो में आप देखेंगे Pakistan के मशहूर यूट्यूबर Sohaib Chaudhary को, जिनकी स्पेशल गेस्ट होंगी Bharat की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
को मैसेज देना चाहूंगा, अ, मेरे प्लेटफॉर्म के थ्रू मैं अपनी ओपिनियन देना चाहूंगा कि अगर हम बात करें अब्दुल सत्तार ईदी की, हमें यहाँ पे ये बताया जाता है कि भाई इंडिया वाले पाकिस्तानियों की किसी भी अच्छी चीज को अप्रिशिएट नहीं करते, किसी भी अचीवमेंट को जो है अप्रिशिएट नहीं करते। लेकिन नाजिया जी, ये आप भी बता सकती हैं, अगर मैं करेक्ट हूँ या अगर मैं गलती पे हूँ तो भी मुझे करेक्ट कर सकती हैं। मैंने एक जगह पे ये पढ़ा, बल्कि मैंने देखा इंटरनेट पे, फिर मैंने उसके ऊपर रिसर्च की तो मैंने देखा इंडियन पंजाब में, यानी कि इंडिया में एक प्रॉपर हाईवे ऐसी है जो कि अब्दुल सत्तार ईदी के नाम पे है। उन्होंने इंसानियत के लिए जो काम किया, पूरी दुनिया में बच्चों के लिए जो काम किया, उसको सामने रखते हुए पूरी हाईवे इंडिया में अब्दुल सत्तार ईदी साहब के नाम पे बनाई गई। क्या Pakistan की गवर्नमेंट में या Pakistan के किसी भी स्टेट, किसी भी सूबे की किसी गवर्नमेंट में इतनी हिम्मत, इतनी जुर्रत, इतनी अखलाकी जुर्रत है कि वो रतन टाटा, क्योंकि उन्होंने भी इंसानियत के लिए बहुत काम किया, बहुत ही ज्यादा, ना सिर्फ इंडिया बल्कि पूरी दुनिया में, ना सिर्फ हिंदुओं, ना सिर्फ पारसी बल्कि मुसलमान, सिख, हर एक के लिए काम किया, तो हम कोई एक सड़क, कोई एक मोहल्ला, कोई एक गली उनके नाम पे रख सकते हैं ताकि हम भी ये बता सकें कि हाँ भाई, अगर उन्होंने अब्दुल सत्तार ईदी के नाम पे हाईवे बनाई है, हमने भी रतन टाटा सर के नाम पे एक रोड बना दिया है। ये मेरा एक चैलेंज समझ लें, एक रिक्वेस्ट समझ लें Pakistan की गवर्नमेंट को, जितने भी Pakistan के सूबे हैं उनकी गवर्नमेंट को। अब नाजिया जी आते हैं हम जाकिर, डॉक्टर Zakir Naik की तरफ। दस साल, बारह साल या कुछ साल पहले एग्जैक्ट आपको पता होगा कि भाई इंडिया ने बैन कर दिया, ये यहाँ पे हेट स्पीच या कुछ ऐसी चीजें हैं जिसकी वजह से Zakir Naik को हम यहाँ पे नहीं मजीद बोलने देंगे, मजीद मतलब इस तरीके से हम उन्हें पब्लिक में जाके कुछ ऐसी गैदरिंग नहीं करने देंगे। आज वही चीज, वही पर्सनैलिटी को लेकर Pakistan में भी होती नजर आ रही है, क्या कहना चाहेंगे?
नहीं शोएब, मैं सबसे पहले तो ये कहूंगी कि पूरी दुनिया में जाकिर जाहिल ना, नायक को कोई गेस्ट हाउस रहने के लिए ना दे। आपने तो स्टेट गेस्ट बना करके बुला लिया है, प्रोटोकॉल पे खर्च कर रहे हैं। ऐसे ही अभी Pakistan इतनी बड़ी इकोनॉमिकल क्राइसिस से गुजर रहा है, Pakistan अभी इतने बड़े बम गोली बारूद वाले वो इमरान खान और आ, आपकी मौजूदा सरकार में जो एक क्लैश चल रहा है उससे गुजर रहा है। लोग खाने खाने को तरस रहे हैं, अगर किसी के पास खाना है तो कपड़ा नहीं, कपड़ा है तो खाना नहीं, नौकरी है तो घर नहीं, घर है तो नौकरी नहीं। ऐसे सिचुएशन में एक ऐसे इंसान को आप लोगों ने स्टेट गेस्ट बना करके बुला करके उनके लिए रेड कारपेट बिछाया है जो सही से इस्लाम को ना समझा पा रहा है और ना ही इस्लाम के द्वारा इस्लाम की खूबसूरती Pakistan को बता पा रहा है। अब आती है बात कि सांप डसेगा ही ना और करेगा क्या।
मैं तीसरी बात आपको समझा दूं कि Bharat ने उनकी स्पीच को बैन नहीं किया था, बिल्कुल नहीं किया था।
ठीक है।
वो जैसे मंच आपके बन रहे हैं ना अभी वहां पर जो जो स्टेज और जो लाइटिंग और जो प्लेटफॉर्म आपके यहाँ बन रहे हैं ना, उनका उसका पांच गुना बड़ा बड़ा मंच और प्लेटफॉर्म और लाइटिंग यहाँ होती थी, पांच गुना बड़ा। और उसको बैन नहीं किया गया था। वो जो भी बोलता था, जो लोग सुनने के लिए जाना चाहते थे वो जाते थे और जो नहीं जाना चाहते थे वो नहीं जाते थे। लेकिन जब उसके स्कूल के द्वारा और उसकी गतिविधियों में पाया गया कि वो टेररिस्ट से जुड़ा हुआ है और उसके ऊपर बहुत सारे केसेस लगे, तो वो खुद भागा है।
अच्छा।
Bharat में ऐसा कुछ नहीं हुआ कि आपको हम स्टेज नहीं बनाने देंगे, जाकिर जाहिल नालायक, मैंने तो उसका नाम रखा है Zakir Naik नहीं, जाहिल नालायक। तो तुम यहाँ पर स्टेज नहीं बना सकते, तुम यहाँ पर प्रीच नहीं कर सकते, तुम यहाँ पर किसी से बात नहीं कर सकते, ऐसा कुछ नहीं यहाँ पर किया गया। जब उसके कनेक्शंस और उसकी बातचीत और उसकी गतिविधियां और उसकी एक्टिविटीज में, उसके बनाए हुए स्कूल में जब टेररिज्म एक्टिविटीज पाई गई और फिनेंशियल जो उसका आवाजाही था, जो ट्रांजैक्शंस थे, जब वो टेररिज्म ऑर्गेनाइजेशन से पाए गए, तो सुरक्षा एजेंसी जो Bharat की है उन्होंने उस पर इंक्वायरी करना स्टार्ट किया और तकरीबन 113 लोग जो हैं वो अरेस्ट भी हुए कि हाँ भाई ये टेररिज्म ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ा हुआ है और ये ट्रेनिंग दिलवाता है टेररिज्म ऑर्गेनाइजेशन का। तब जाकर के वो भागा है, हमने बैन नहीं किया है।
तो ये फिर बहुत बड़ी मिसकंसेप्शन है, क्योंकि यहाँ पे तो इवन उन्होंने भी कई जगह पे ये बोला है कि भाई Bharat में मेरे टीवी को, पीस टीवी या कुछ ऐसा उनका टीवी है, उसे बैन कर दिया गया, मुझे स्पीच करने से रोक दिया गया। और Pakistan का हर मीडिया, मतलब मुझे इवन मैं अपनी बात करूं, मुझे भी यही था, मैंने स्टार्ट में बोला भी कि भाई वहां पे बैन कर दिया गया, तो मुझे भी यही था कि भाई शायद जो मैंने सुना कि उनके फॉलोअरशिप बहुत ज्यादा तेजी से बढ़ रही थी। हमें यहाँ पे ये बताया जा रहा था, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है इसके हवाले से, जो लोग भी जानते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Pakistan में अभी तक ये बताया जा रहा था कि भाई Bharat में बहुत तेजी से हिंदू जो उनसे हैं वो मुस्लिम हो रहे थे Zakir Naik की वजह से, जिस वजह से उन्हें Bharat में बैन कर दिया गया, उनकी स्पीचेस को जो उनसे वो रोक दिया गया, वो नशर होने से रोक दिया गया और उन्हें Bharat छोड़ना पड़ा। हमें अभी तक ये बताया गया था। लेकिन जब, और एक और चीज मैं क्लियर कर दूं, जब वो Pakistan आए, यकीन माने हर एक फिरके ने बहुत ही प्रोटोकॉल, बहुत ही रिस्पेक्ट की कि लो जी एक दुनिया का बहुत बड़ा जो है वो मजहबी रहनुमा, मजहबी लीडर Pakistan में आ रहा है। हर एक कम्युनिटी ने रिस्पेक्ट की। लेकिन मैंने खुद उनकी स्पीच देखी, मुझे कहीं ना कहीं एटीट्यूड कुछ मतलब ऐसा नजर आया कि कभी वो बच्ची को कह रहे हैं कि हम आपको गिफ्ट नहीं देंगे, अवार्ड नहीं देंगे, कभी वो पीआईए के हवाले से बात करते नजर आ रहे हैं, कभी कोई कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट दे रहे हैं। तो मुझे ऐसा लगा, और मैंने तो अभी फिलहाल उनके ऊपर कोई वीडियो नहीं रिकॉर्ड की थी, लेकिन बहुत से हमारे जर्नलिस्ट अब हाथ जोड़ के कहने लग पड़े हैं, जाकिर साहब, डॉक्टर Zakir Naik साहब, आप यहाँ से जल्द अज जल्द चले जाएं। मतलब हमारा शौक पूरा हो गया है, आपकी मेहमान नवाजी हम करके थक चुके हैं, इससे पहले कि आप पे कोई फतवा लगे आप यहाँ से चले जाएं।
देखिए, ये जो जाहिल नायक है जिसको आप लोग डॉक्टर कह रहे हैं, आप इसकी शब्दावली सुने, आप इसकी शब्दावली सुने कि अगर कोई भी एंकर, टीवी एंकर 20 मिनट किसी मर्द के साथ बैठती है मेकअप पॉलिश करके और अगर उस मर्द का दिल ना मचले तो फिर उसको डॉक्टर के पास जाना चाहिए।
जी।
शोएब, अगर आपकी छोटी छोटी बहनें डॉक्टर Zakir Naik, जाहिल नायक को जाकर के फेलिसिटेट करें और वो स्टेज छोड़कर भाग जाए कि ये गैर महरम है, तो आपको कैसा महसूस होगा, आपको कैसा लगेगा? अगर आपकी ही कोई बहन या आपके आपके घर की कोई खातून अगर टीवी एंकर है तो डेफिनेटली वो थोड़ा बहुत अपने आप को करेक्ट करके अच्छे से सर्च करके बैठेगी, और मर्द कहे कि भाई 20 मिनट हम बैठे हैं तुम्हारे सामने और मेरा दिल नहीं मचला तो मुझे डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा।
मेंटेन।
तीसरी बात मैं आपको कहना चाहती हूँ कि पेडोफाइल जो एक्टिविटी Zakir Naik के अंदर दिखी है, वो फिजा खान के साथ बैठ जाता है, वो एयर होस्टेस के साथ फोटो खिंचा लेता है, वो बहुत सारे Pakistan की एंकर के साथ, जैसे मुझे पता है एबीएन एक चैनल आता है Pakistan का जिसमें वो एक लेडी एंकर के साथ बैठ करके उसने एक घंटा पॉडकास्ट किया है, एक घंटा पॉडकास्ट किया है।
डॉक्टर फरीहा है आई थिंक उनका नाम। जी।
तो ये जो लेडी एंकर्स के साथ वो बैठ रहा है, Pakistan की एयर होस्टेस के साथ फोटो खिंचा रहा है, तो वो भी तो गैर महरम है। लेकिन जैसे ही वो यतीम बच्चियों को देखता है, 12 साल, 10 साल, 11 साल, वो तुरंत महरम और गैर महरम बोल करके वो स्टेज छोड़ करके भाग जाता है। तो इसका मतलब है कि Zakir Naik पेडोफाइल है। द थर्ड थिंग इज कि आपने अभी पीस टीवी की बात कही है, ठीक है, तो मैं बताना चाहती हूँ कि जब उसके ऊपर जांच एजेंसी बैठी थी तब उसका पीस टीवी बैन हुआ था, तब उसका पीस टीवी बैन हुआ था। और ज, और Pakistan में बैठ करके जो वो सबको ये बता रहा है कि यूट्यूब का पैसा जो हराम है और यूट्यूब से पैसा नहीं कमाना चाहिए, तो ये जाहिल नायक जो है, बच्चलन टाइप का, आवारा टाइप का, इसके खुद 4 यूट्यूब चैनल है, आप देखिए, और इसने खुद Pakistan में बैठ करके चैनल्स पर पॉडकास्ट में, महिला के साथ पॉडकास्ट में बैठ करके कहा है कि अभी भी 3 मिलियन फॉलोअर Bharat में बैठे हुए हैं उसके, जो उसको देखते हैं। तो वो पैसा क्या वो नाली में फेंक देता है या Pakistan को वो हेल्प करने की कोशिश में लगा हुआ है? आप सोचो कि इतना बदतमीज आदमी है जो कोई भी उससे सवाल पूछता है वो कभी भी अप्रोप्रिएट रिप्लाई देता ही नहीं है, या तो इमरती बना देगा या तो जलेबी बना देगा, और या ऐसा कंट्रोवर्शियल रिप्लाई देता है जिसकी वजह से लोगों को बुरा लगना Pakistan में भी स्टार्ट हो गया है। अब आप बताइए कि Pakistan खुद एक इस्लामिक कंट्री है, अब जा, इस जाहिल नायक को तो Pakistan को बहुत अप्रिशिएट करना चाहिए, और जब गया था तो लोग उसके हाथ पैर चूम रहे थे। अब अब हालात ऐसे आ चुके हैं कि रोड पर लोग उतर रहे हैं और कह रहे हैं कि भैया इसको भगाओ, ये पूरे माहौल को खराब कर रहा है। अब जाहिर सी बात है कि अगर एक इस्लामिक प्रीचर को बुलाया गया है और स्टेट का गेस्ट बनाया गया है, उस, उसके लिए महफिलें सजाई जा रही हैं और वो महफिल में खड़ा होकर के ये कह रहा है कि तेरह साल की बच्ची की शादी 112 साल के मर्द से हो सकती है। ये तो पेडोफाइल को प्रोवोक कर रहा है। जो लोग नहीं भी सोच रहे होंगे Pakistan में कि तेरह साल की बच्ची से हम शादी करें, वो भी अब दिमाग में लेकर आएंगे कि भाई हम शादी कर सकते हैं तेरह साल की बच्ची से।
ठीक है, और एक दो स्टेटमेंट्स मजीद उन्होंने दी। एक उन्होंने बोला कि Pakistan में रहने वाले अमेरिका से ज्यादा मतलब उनको चांसेस होंगे जन्नत में जाने के, मतलब इस तरीके से भी। लेकिन यूट्यूब की अर्निंग से याद आया कि डॉक्टर साहब, अ, अगर मेरी बात आप तक पहुंचे या आपके फॉलोअर्स तक पहुंचे तो मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं, यूट्यूब से अर्निंग यानी कि डॉलर लेना सिर्फ हराम है, काम करना हलाल है? मतलब जैसा कि आपके भी यूट्यूब चैनल है डॉक्टर Zakir Naik के, तो आप काम करें एक प्लेटफॉर्म पे, वो हलाल है, लेकिन उससे कमा लें तो वो हराम है। नाजिया जी, आप मेरी बात को समझ रही हैं या नहीं? यानी कि अगर तो हराम हलाल का कंसेप्ट है तो फिर ये होना चाहिए कि भाई यूट्यूब हराम है, फिर तो ये होना चाहिए ना।
दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.